ओके, अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव को। फाइव में आपको कह रखा कि voltage दे रखा है आपको, सर्किट है voltage across L and C. AC circuit में जब भी voltage कहे तो उसका मतलब आरएमएस volt ही होता है, बाकी कोई भी और voltage होगा तो आपको मेंशन करेगा। तो आपसे कहा है कि ये वाली आरएमएस वैल्यू जो एल के अक्रॉस है ये 300 volt है और ये वाली 400 volt है, और आपसे पूछ रहे हैं ई इसका voltage कितना है, तो इसकी भी आरएमएस वैल्यू ही पूछ रखी है। अब सीरीज एलसीआर में रिलेशन होता है V R M S square equal to V R R M S square plus V C R M S minus V L R M S का स्क्वायर। ठीक है, अब यहाँ पुट कर देते हैं वैल्यू को, ये हमें फाइंड करना है। आर है ही नहीं आपके, केवल क्या दे रखा है वी सी और वी एल, तो वी सी और वी एल तो ये हो जाएगा 400 माइनस 300 का स्क्वायर, ये V R M S square, तो वी आर एम एस की वैल्यू 400 माइनस 300 यानी 100 volt ही होगी। राइट आंसर 5 का भी ए ही होगा।